Hello everyone, I am Pragati from Pragati Progress classes. Today we are going to
कि योग दिवस का शुरुआत कब से हुआ, योगासन से हमें क्या क्या बेनिफिट्स हैं और हमारे स्वास्थ्य के लिए कितना लाभकारी है। अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरा कोई भी लेटेस्ट वीडियो आए तो सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन आपको मिले। तो आइए जानते हैं। इंटरनेशनल Yoga Day भारत सहित दुनिया भर में 21 जून को योग दिवस धूमधाम से मनाया जाता है। 21 जून का दिन साल का तीन सौ पैंसठ दिन में सबसे लंबा दिन होता है और योग के निरंतर अभ्यास से व्यक्ति को लंबा जीवन मिलता है, इसलिए इस दिन को योग दिवस के रूप में मनाने का फैसला लिया गया। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की थीम, हर साल योग दिवस अलग-अलग थीम के आधार पर मनाया जाता है। इस साल का थीम है be with yoga we at home, यानी योग के साथ रहें, घर पर रहें। पिछले साल 2020 की थीम थी घर में रहकर योग करें। स्वामी विवेकानंद ने कहा था कि योग आयु की वृद्धि करता है। कोरोना काल में योग की उपयोगिता पहले से काफ़ी बढ़ गई है। कोविड रिकवरी के बाद भी लोगों को इससे फ़ायदा हुआ है। 21 जून को ही क्यों मनाते हैं योग दिवस? क्योंकि 11 दिसंबर 2014 को संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस या विश्व योग दिवस मनाने की घोषणा की थी, जिसके बाद से 2015 से 21 जून को दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाने लगा। 21 जून को उत्तरी गोलार्ध पर सबसे ज़्यादा सूरज की रोशनी पड़ती है, जिसमें सबसे लंबा दिन होता है। व्यायाम से अभिप्राय है अपने तन मन को स्वस्थ, सुंदर और निरोग बनाए रखने के लिए किया गया परिश्रमपूर्ण कार्य का प्रयास। प्रातःकाल खुले वातावरण में घूमना बिना मूल्य का अनमोल व्यायाम है। इससे हमें प्रातःकाल जल्दी उठने की आदत पड़ती है तथा हमारी दिनचर्या नियमित रूप से चलती है। योगा करने के अनेक लाभ हैं, जैसे व्यायाम करने से हाथ, पैर और शरीर के अन्य अंग बलिष्ठ हो जाते हैं, शरीर में स्फूर्ति उत्पन्न होती है, शरीर एक्टिव हो जाता है और योगा और व्यायाम करने से पाचन क्रिया भी ठीक रहती है, भूख समय पर लगती है, शरीर में ब्लड जल्दी से बनता है, शरीर हिष्ट पुष्ट रहता है। स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ मन का वास होता है।
योग और प्राणायाम करने से बहुत सारी बीमारियाँ ठीक हो जाती हैं। बहुत सारी दवाइयाँ खाने से अच्छा क्यों ना हम योग को अपनाएँ, जिससे हमारे पैसों का भी बचत हो, जो हम बड़े-बड़े हॉस्पिटलों में इलाज करवाने में खर्च कर देते हैं। थोड़ा सा मेहनत करने से हम बहुत सारी बीमारियों से बच सकते हैं। हमें योगा को डेली रूटीन में शामिल करना चाहिए, जिससे हम बहुत सारी बीमारियों से बच सकते हैं और स्वस्थ शरीर और सुंदर बने रह सकते हैं। हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गणमान्य लोगों सहित करीब छत्तीस हज़ार लोगों ने 21 जून 2015 को नई दिल्ली में पहले अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के लिए 35 मिनट तक इक्कीस योग आसन का प्रदर्शन किया। योग दिवस दुनिया भर में लाखों लोगों द्वारा मनाया गया। महत्वपूर्ण बात यह है कि इसी दिन भारत ने दो विश्व रिकॉर्ड बना Guinness book of world records में अपना नाम दर्ज करा लिया है। पहला रिकॉर्ड एक जगह पर सबसे अधिक लोगों के योग करने का बना, तो दूसरा एक साथ सबसे अधिक देशों के लोगों के योग करने का। योग सिर्फ शहरों तक सीमित नहीं है, ये गांव में भी लोग करते हैं। हमारे बीएसएफ के जवान बॉर्डर पर योग करते हैं और हमारे नेवी के जवान आईएनएस विराट पर योगा करते हुए आप देख सकते हैं उनको। और आर्मी के जवान लेह लद्दाख सियाचिन ग्लेशियर में विपरीत परिस्थितियों से लड़ने के लिए अपने शरीर को योगासन से मजबूत कर रहे हैं। शहर के सभी स्कूलों में योग को गेम पीरियड में शामिल किया गया है और छोटे-छोटे बच्चे भी योगा करते हैं और योग से लाभ लेते हैं और अपने शरीर को मजबूत बनाते हैं, अपने मन मस्तिष्क को स्वस्थ रखते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। If you like my video, like, comment and subscribe. Thank you for watching my video.